पढ़ते हैं Perichondrium, जो कि मैंने आपको बताया था उस वक्त कवरिंग होती है कार्टिलेज के बाद। तो पहला पॉइंट यही है कि कि sheet of dense connective tissue which surrounds the cartilage in most of the locations in the body, ठीक है। और इसी तरह इस पेरी ये जो Perichondrium है, ये दो ऐसे कार्टिलेज हैं जिनके अंदर नहीं पाई जाती। ये पॉइंट आपने याद रखना है। एक है हमारे पास फिब्रो कार्टिलेज और दूसरा हाइलिन कार्टिलेज का जो आर्टिकुलर जो वैरायटी होती है उसके अंदर Perichondrium नहीं पाया जाता। ठीक है जी, हाँ ये देखें fibro cartilage and articular variety of hyaline cartilage is not covered with perichondrium. और इस Perichondrium के हमारे पास दो लेयर्स होती हैं, एक फिब्रस लेयर होती है और दूसरी हमारे पास सेलुलर लेयर और कॉन्ड्रोजेनिक लेयर होती है। ये देखें जी, ये हमारे पास Perichondrium है और ये इसकी फिब्रस लेयर है और ये नीचे इसकी कॉन्ड्रोजेनिक लेयर है, ठीक है। अब देखते हैं अलग अलग फिब्रस लेयर क्या होती है Perichondrium की और कॉन्ड्रोजेनिक या सेलुलर लेयर क्या होती है। सबसे पहले देखते हैं जी फिब्रस लेयर को। फिब्रस लेयर में आपने याद रखना है इसके अंदर टाइप वन कोलेजन और फिब्रोब्लास्ट पाए जाते हैं। देखें fibrous layer of perichondrium consist of type one collagen and fibroblast. और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आपने फिब्रस लेयर की याद रखनी है कि जितनी भी ब्लड कैपिलरीज हैं जिससे ब्लड और न्यूट्रिएंट्स ट्रांसफर होती है टू Chondrocytes, कार्टिलेज के जो सेल्स हैं उनको जितना ब्लड है, जितनी न्यूट्रिएंट्स है, वो जो ब्लड कैपिलरीज है वो इसी फिब्रस लेयर से पास होती है। देखें जी, blood capillaries from which blood and nutrients are supplied to chondrocytes runs in this fibrous layer of perichondrium. और इसके साथ साथ जितनी भी लिम्फ कैपिलरीज हैं और नर्व्स हैं वो भी इसी फिब्रस लेयर में पाई जाती हैं। अब दूसरी लेयर को देखते हैं जो सेलुलर लेयर थी, तो इसका पहला पॉइंट भी यही होगा कि it is also called chondrogenic layer, ठीक है। अच्छा, अब इसके अंदर जो हम सबसे इंपॉर्टेंट बात ये करते हैं कि सेलुलर सेलुलर लेयर के अंदर प्रोगनीटर सेल्स नाम की एक चीज होती है। It consist of progenitor cells which have ability to differentiate between chondroblasts. ये ये वर्ड आपने बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना एमसीक्यूज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि ऐसी लेयर है जिसके अंदर प्रोजिनेटर सेल्स होते हैं, जिसके अंदर एबिलिटी होती है टू डिफरेंशिएट इनटू कॉन्ड्रोब्लास्ट। और इस ये लेयर क्या करती है, इसी कॉन्ड्रोब्लास्ट की कंटिन्यूस सप्लाई करती है। जब देखें न्यू बॉर्न बेबी होता है, छोटा जो बच्चा होता है, उसके अंदर ये Perichondrium की सेलुलर लेयर होती है जो होती है, इसका बहुत रोल होता है। ये क्या करती है इन चिल्ड्रन में, यही कॉन्ड्रोब्लास्ट सेल्स जो होते हैं, न्यू जर्म सेल्स जो होते हैं, ये कॉन्ड्रोब्लास्ट वाले, इसको जो है ग्रो करवाती है। देखें, this layer ensures continuous supply of chondroblast in the growing cartilage in children, के कार्टिलेज को जो है ना ज्यादा वो मजबूत बनाए। कॉन्ड्रोब्लास्ट कार्टिलेज के, कार्टिलेज से पहले जो सेल्स होते हैं उसको हम कहते हैं, ठीक है। और एडल्ट्स में ये क्या करेगी, रिपेयर, कोई कार्टिलेज हमारे पास ख़राब हो जाए तो, या डैमेज हो जाए, या उसको कोई इंजरी हो जाए, तो उसको रिपेयर का काम यही सेलुलर लेयर करेगी। तो दो चीज़ें हमने पढ़ ली, कार्टिलेज और Perichondrium. अभी हम तीसरी चीज़ पे जाते हैं। तीसरा जो ओवरव्यू था हमारा, Chondrocytes, जो सेल्स हैं कार्टिलेज के। तो पहला पॉइंट भी ये आ जाएगा कि all varieties of cartilage contains only one type of cells called chondrocytes. और Chondrocytes होते किस तरह हैं? They are spherical in nature and are about 20 micrometers in diameter. और इसके साथ साथ Chondrocytes के अंदर होता क्या क्या है? इसके अंदर गोल्जी अपरेटस होता है, राइबोसोम्स होती हैं और सिक्रेटरी ग्रेन्यूल्स पाए जाते हैं। ये कंपोजिशन है Chondrocytes की कि रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पाया जाता है, गोल्जी अपरेटस पाया जाता है और सिक्रेटरी ग्रेन्यूल्स पाया जाता है। अच्छा, जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की प्रेजेंस है वो Chondrocytes को बेसोफिलिक बनाती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि due to presence of rough endoplasmic reticulum the cytoplasm of chondrocytes stains basophilic, not acidophilic, ठीक है, ये बेसोफिलिक होती है। और इसके साथ साथ इस Chondrocytes के अंदर पहले मैंने आपको एक लैक्यूनी का जिक्र किया था कि they lie within small spaces in the extracellular matrix called lacunae. तो यहाँ ये पॉइंट लिखा हुआ है, they lie within small spaces called lacunae in the extracellular matrix and are present singly or clusters as isogenous groups or cell nests. Singly भी पाए जाते हैं Chondrocytes, या टू टू फोर सेल्स या फोर टू एट सेल्स के क्लस्टर्स में भी पाए जाते हैं, जिसको आइसोजिनोस ग्रुप्स भी कहते हैं। और इसके साथ साथ ये जो Chondrocytes हैं ये हेल्प करती है in the maintenance and secretion of extracellular matrix. पीछे भी स्टार्ट में भी ये बात हुई थी कि जो यही कॉन्ड्रोसाइट्स हैं ये सिक्रीट करता है एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स को, एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स की को ये बनाता है। अच्छा, इसके बाद हम बात करते हैं कि they are not only produce collagenous components but also non collagenous proteins and proteoglycans. ये कॉन्ड्रोसाइट्स की प्रॉपर्टी में आ जाएगा कि ये न सिर्फ कोलेजिनस कंपोनेंट्स बनाते हैं बल्कि जो नॉन कोलेजिनस प्रोटीन्स हैं और प्रोटियोग्लाइकेन्स हैं इनको भी ये इसकी फॉर्मेशन यही करता है। और जो इसके साथ साथ इलास्टिक कार्टिलेज है उसके अंदर जो इलास्टिन प्रोटीन है वो भी यही बनाता है। In elastic cartilage the chondrocytes also produce elastin protein, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं जी, दे आल्सो सिक्रेट, हाँ ये ये बहुत important point, they also secrete special enzymes called metalloproteinase that degrade extracellular matrix to enlarge lacunae. वो जो लैक्यूनी है जिनके अंदर ये कॉन्ड्रोसाइट्स पाए जाते हैं उनको बड़ा कर दे, कार्टिलेज को और मजबूत कर दे, डिग्रेड एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स को थोड़ा कम कर दे और जो लैक्यूनी है उसके साइज को बड़ा कर दे। ये देखिए जी कॉन्ड्रोसाइट्स हैं, ये इसकी न्यूक्लियस आ गया, ये कॉन्ड्रोसाइट आ गया, माइटोकॉन्ड्रिया इसके अंदर होता है, इधर ही रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्जी अपरेटस और सिक्रेटरी वेसिकल पाया जाता है, ये लैक्यूनीज हैं, ठीक है। अच्छा।